वाइट और ब्लैक। अस्सलाम वालेकुम वीरन वीनियो, आज का व्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਵਾਂ नाश्ता। तो यहाँ पर फ्रेंच टोस्ट बन रहे हैं, इनकी रेसिपी आगे जाके हम आपको दिखा देंगे। यहाँ पे हमने सोहना सा ऑमलेट बनाया नाश्ते में, फिर हमने बनाए फ्रेंच टोस्ट। ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗਈ ਸਾਂ ਬਾਹਰ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਨ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਲਿਆਈ ਮਛਲੀ ਸ਼ਛਲੀ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ मछली खानी है, सूप पीना है और खानी है हमने नूडल्स। और इन्होंने कहा कि इन्होंने और भी जो जो कुछ ਖਾਣਾ ਸੀ, मैं वो सारा कुछ लेके आई। और मैंने फिर उनको ये देखें कितना ज़बरदस्त हमने बनाया नूडल्स और उसके ऊपर हमने स्वीट एंड सावर चिकन और सूप बहुत ही ज़बरदस्त। यहाँ मैंने बनाए प्रॉन्स के राइस, ये सब बच्चों की फरमाइश पे बना। और ਵੇਖੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਟਰੇਵਾਂ ਲਾ ਲਾ ਕੇ ਸਜਾ ਸਜਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਕਿੰਜ ਰੱਖਿਆ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਕਰਕੇ हैं। तो यहाँ से हमारा सुबह का हो गया आगाज़। ਐ ਮੈਂ ਖਿਡੌਣਾ ਜਿਹਾ ਲੈ ਆਂਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਕਿੱਥੋਂ ਬਹਰਹਾਲ ਉਂਝ ਦਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਮੁੜ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਛੱਡਿਆ। तो सुबह पे बन रहा था यहाँ पे फ्रेंच टोस्ट। बच्चों ने कहा कि खाला आप ना ये जो ब्योरोश ब्योरोश रोल जो होता है ना, वो उसमें इस तरह से काट के चॉकलेट की फिलिंग करके ना फ्रेंच टोस्ट बनाएं। मैं क्या अच्छा ले आओ, ऐसे बना लेते हैं। तो ये मेरी नीसेस ने इस तरह से स्लाइसेस काट के उन्होंने फिर मुझे बताया कि खाला इस तरह से ना आप इसमें इस तरह कट लगाएं, एक चॉकलेट ਦੀ ਢੇਲੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਰੱਖੋ, ਉੱਤੋਂ इसको ਠੱਪ ਦਿਓ इस तरह से। तो बस फिर आपने इसको ना ज़बरदस्त सा फ्रेंच टोस्ट बना लेना। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚਲੋ ਇਹ ਫਿਰ ਇੰਜ ਹੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। तो इधर दूसरी तरफ ये मैंने उनको पकड़ा दिया, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੋ ਬਾਕੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਹੁਣ, ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਆਮਲੇਟ ਦੇ ਅੰਡੇ ਬਣਾ ਲਵਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਮੈਂ फ्रेंच टोस्ट वाले अंडे जो है ना, बस अंडों की आई हुई है बारात। तो बस सुबह सुबह उठ के नाश्ते की तैयारी, ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਫੀਲਿੰਗ की। मैं कहती हूँ टीम वर्क हो रहा था यहाँ पे। और चॉकलेट ਵੇਖੋ ਕਿੰਨੀ <laughs> ਉਂਝ ਖਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਜ ਖਾ ਲਈ, ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ। तो यहाँ मैंने चार अंडों का बनाया ऑमलेट, इसमें लूण मिर्च डाल के इस तरह फेंट फूंट लिया। यहाँ पांच अंडों का जो था मिक्सचर ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਸ ਇੱਕ ਚੀਨੀ ਪਾਈ ਹੈ चीनी ਦੀ और सिनेमन पाउडर थोड़ा सा वो डाला क्योंकि ये जो है ना ब्रियोश रोल ये खुद भी ज़रा स्वीट ही होता है। तो बस इसमें इस तरह से मैंने इसको ਚੰਗੀ तरह एक दो बारी बस बाजी लवाई अंडे में तो बस फिर पैन हमारा गर्म था तो मैंने उसमें डाला है। मैंने ना ये जो है इलेक्ट्रिक कुकर ਇਹਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਹਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਗੈਸ ਵਾਲੇ ਕੁੱਕਰ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਸਫਾਈ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ। ਔਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗ ਜਾਏ ਇਹਦੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਦੀ तो तब भी बहुत अच्छा है। तो मेरा तो एक्सपीरियंस आप पूछते हैं इलेक्ट्रिक कुकर का कैसा है, बहुत ही अच्छा है। तो ਇੱਥੇ ਬਣ ਗਏ फिर फ्रेंच टोस्ट, इनके ऊपर फिर सिनेमन जो है पाउडर वो डाला। ਇਹ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਵਿਖਾਵਾਂ तो बड़ा ही ज़बरदस्त जो है ना ये बना हुआ था। तो यहाँ पे मैंने फिर ऑमलेट जो है वो इसमें डाल दिया इस तरह से करके। ਇਹ ਵੇਖੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕਰੀਮ ਸ਼ਰੀਮ ਪਾ ਕੇ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਫਿਰ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਧਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਪਤਾ ਜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਖਾਣਾ ਤੇ ਕਿੰਜ ਖਾਣਾ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਦੌਰ ਏ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਕੇ ਅਯਾਨ ਤੇ ਲੈ ਆਂਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਹੀ ਪੂਰੀ ਕਿ ਮਾਮਾ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਣਾ ਕੇ ਦੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਹੋ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਨਾ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪੇ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ 'ਚ, ਮਾਵਾਂ ਕਿੰਜ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕਿਚਨ 'ਚ, ਈਵਨ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਸਾਡੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ 'ਤੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਘੱਟ ਹੀ ਨੇ ਕਿਧਰੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। और आजकल तो माएँ सबसे पहले <laughs> ब्यूटी पार्लर 'ਚ ਤਿਆਰ ਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਕੇ तो सबसे पहले उस ज़माने की माएँ जो है ना वो थोड़ी डिफरेंट थी। ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਫਿਰ ਆਇਆ ਵੱਡਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਵੀ ਖਾ ਲੈ, ਮੈਨੂੰ ਨਿਕਲਣ ਨਾ ਦਈਓ ਅੱਜ ਇੱਥੋਂ ਕਿਚਨ ਚੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇ ਨਾ ਓਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਣਾ ਮੰਜੀ ਬਿਸਤਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਵਾਹਵਾ ਨਿੱਘਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੁੱਤੀ ਰਵਾਂ। बस फिर सारा साफ़ किया किचन और हमने की जाने की तैयारी, बाहर कुछ शॉपिंग करने जानी थी।
अभी आज सुबह नाश्ता नुश्ता सब करवा के बर्तन शर्तन धो के फारग होके अपना हुलिया भी सीधा किया है और अब हम जा रहे हैं कॉस्टको फिश लेने। जैसे आपको पता है कि रोमा की फैमिली आई हुई है इधर, हॉलीडेज हैं, बच्चे आए हुए हैं। तो <clears throat> बच्चों ने कहा है आज उन्होंने खाना है चाइनीज़ नूडल्स खानी है, सूप और फ़िश। तो वो सारी शॉपिंग करने अभी जा रही हूँ, आपको मिलते हैं स्टोर में और फिर आके फटाफट कुकिंग शुरू कर और शाम का खाना वो खाएंगे इधर। टाइम कम है, मुकाबला सख्त, तो चलें चलते हैं कॉस्टको।
ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਜੀ ਕੋਸਟਕੋ ਤੇ ਕੋਸਟਕੋ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸੀ। ਵਿੰਡ ਮਿਲ इसको कहते हैं और ਬਚਪਨ 'ਚ ਵੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। अब ਕੋਸਟਕੋ में आए ਤੇ ਮਛਲੀਆਂ ਤੇ ਐਸੀ ਐਸੀ ਮਛਲੀ ਕਿ ਸਮਝ ਨਾ ਆਏ ਕਿ ਮਛਲੀ ਪਕਾਣੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ। ਕਦੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਛਲੀ ਚੁੱਕਾਂ, ਕਦੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਛਲੀ ਚੁੱਕਾਂ। फिर जितना कि मेरे हस्बैंड को पता है वो फिर मुझे बताएं कि ਇਹ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਸ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਰੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਉਂਝ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੈ। मछली ली फिर वहाँ से आ, ये लिया हमने पुडिंग। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇ ਸ਼ਾਮੀ ਕੋਈ ਮਿੱਠਾ ਸ਼ਿੱਠਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਹੋਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਬੱਚੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾ ਕੇ। और यहाँ से कुकी डो जो है वो ले ली। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕੁਕੀ ਡੋ ਵੀ ਚੰਗੀ ਹੈ, बच्चे बड़ा शौक से खाते हैं, बड़ा पसंद करते हैं। ਤੇ ਇਹ ਵੇਖੋ ਇਹ ਮਛਲੀ ਲਈ ਫਿਰ ਤੇ ਦੂਜੀ ਇਹ ਲਈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲਏ ਪ੍ਰੋਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ आज पूरा सी फूड का ख़ानदान जो है ना इन्हीं की पार्टी है आज। <laughs> ਇਹ ਮੈਂ ਲੈ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ कल सुबह नाश्ते वास्ते कि बच्चे जो है ना खा लेंगे। हमारा जो है ना बहनों का, हम रहती तो इंग्लैंड में इकट्ठी हैं लेकिन हमारा मिलना बड़ी देर के बाद होता है। अच्छा ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ, ये था मोमोज़ कहते हैं शायद इसको, ये भी बड़े ही ज़बरदस्त थे और ये भी मैंने अयान के लिए ले लिए। हाँ तो मैं कह रही थी हमारा मिलना बड़ी देर के बाद होता है, ज़्यादा ਅਸੀਂ व्हाट्सएप ਦੇ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਹੀ ਵੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। <laughs> तो इसलिए जब कोई आता है ना तो बड़ा ही ਚਾਅ ਚੜ੍ਹਦਾ, बड़ा ही शौक से प्यार से हम खाना बनाते हैं। जैसे दो साल बाद गए किसी के घर, तीन साल बाद गए, इतना टाइम हो जाता है। ये नहीं होता कि हम मिले नहीं, इसमें हो सकता है कि उनका चक्कर इधर लग जाए या मेरा ना लगे, लेकिन मिल लेते हैं जल्दी जल्दी। तो बस फिर घर आए, घर आके ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੰਭਾਲਾਂ ਰੱਖ ਲਵਾਂ। ਇਹ ਵੇਖें अब लेमन लेके आई ਤੇ ਹੋਰ ये फ्राइड अनियन है जो मैं यूज़ करती हूँ अक्सर खाने में। तो ये है फ़िश जो मैं वहाँ से लेके आई थी। अभी इसको भी सारी को मैंने धोना है। ये है प्रोन्स।
ਵੜ ਗਏ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਲੈ।
ਬਸ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਪਾਰਟੀ ਕਰ ਲਈਏ, ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਬੰਦ ਕੀਤਾ है।
ਫਰੀਜ਼ਰ में
<laughs> तो यहाँ पे फ़िश की मैरिनेशन की तैयारी हो रही है। यहाँ पे मैंने एक पूरा स्प्रिंग ऑनियन का लिया, ये मैंने ली है जिंजर और गार्लिक और लेमन जो है इनको काटूंगी। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰੈਸਿਪੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚੋਂ ਹੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਪਰ इसमें मुझे लगा कि ये ब्लेंड थी क्योंकि बच्चों ने खानी थी। आप अपनी मर्ज़ी से जब इसको मैरिनेट करें ना तो इसमें क्रश चिलीज़ ज़्यादा आप डाल लें, आप और स्पाइसेस ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो बस ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋ ਕੇ साफ़ करके इस तरह मैंने इसको फ़िश को सारी को कांटे शाटे ऐसे लगा दिए। कांटे लगा के इसको धो लिया। तो बस फिर मैंने कहा ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ है ना मैं इसकी सीजनिंग जो बनानी है वो कर लूँ। तो इसमें मैं स्प्रिंग ऑनियन को डाल रही हूँ, ग्राइंडर ਇਹਦੇ 'ਚ ग्राइंड हो जाएगा। और ये है इमली की चटनी थोड़ी डाली और मैंने इसमें लेमन जो है वो थोड़ा डाला। अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप ऐड करें, आपने बहुत खाना है ਤੁਸੀਂ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਕਾफ़ੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, गार्लिक ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, क्रश चिलीज़ ऐड कर सकते हैं, लेमन ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने उस हिसाब से चीज़ें ऐड की। तो बस इसमें डाला ऑयल। ये जो मसाला है इसको मैं थोड़ा सा ना कुक करूँगी ताकि इसमें प्याज थे उनका पानी निकल जाए, क्योंकि जब फ़िश हमारी पक के निकले तो वो बिल्कुल ड्राई रोस्ट हुई हो, पानी ना हो उसमें। तो बस इस तरह मैंने एक ली डोई और डोई के साथ मैंने सारी फ़िश जो है ना उसको लगा लिया मैरिनेशन अच्छी तरह से अंदर बाहर उसके आप ऐड लगा लें ताकि, और इसको फिर मैंने रख दिया है इस तरह से मैरिनेट करके। अवन को मैंने अपने ऑन कर दिया हुआ है कि वो ਅੱਧਾ ਕੁ घंटा चले, जब खूब गर्म होगा। फ़िश जो है मैंने एंड पे रखनी है क्योंकि इसको बस ट्वेंटी मिनट लगने हैं। इसको मैरिनेट करके रख दूँगी और इसके बाद फिर मैं अपनी बाकी की कुकिंग जो है ना वो स्टार्ट कर दूँगी। लेकिन ਹਲੇ ਪਾਰਟੀ ਮੁੱਕੀ नहीं। ये जो मैरिनेशन बाकी की बची थी इसमें मैंने दो कप प्रॉन्स जो हैं उनको भी मैरिनेट करके इस तरह से जो है ना रख दिया। अब मैं फ़िश को निकाल रही हूँ एक बड़े ट्रे में। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੋਇਲ ਵੀ ਮੁੱਕੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਝੁੰਗਾ ਜਿਹਾ ਲੱਭਿਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਿਧਰੋਂ, नहीं तो ना ट्रे जो है ना वो जल जाती है, ख़राब हो जाती है। और ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸੜੀਆਂ ਬਲੀਆਂ ਟਰੇਵਾਂ या गंदे बर्तन वो मुझे ना बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। और ये ਵੇਖੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਆਪਣੀ ਹਾਂਡੀ ਕੱਢੀ है, क्योंकि मेरा जो दूसरी हांडी है ना वो इंडक्शन हॉब के ऊपर नहीं काम करती। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹਾਂਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ जो इंडक्शन हॉब के ऊपर भी यूज़ कर सकें। तो ये वाली हांडी जो है ये मैंने इस पर रखी। यहाँ मैं बना रही हूँ चिकन का सूप। मेरे पास 700 ग्राम थाइस का मीट है। मैंने ऑयल डाल के इसमें जिंजर गार्लिक को भून के ये जो चिकन है बोनलेस ये मैंने इसमें डाल दिया। अब ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਭੁੰਨ ਭੁਨਾ ਲੈਣਾ, ठीक है। और ये है मेरा चॉपिंग बोर्ड का, ये भी मैंने लिया था पाकिस्तान जाने से पहले। ਵੇਖੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਕਦੋਂ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਲਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਖਲਾਰਾ ਪਾ ਲਵਾਂ। जैसे जैसे मुझे चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वैसे वैसे मैं इनको खोलूँगी। ਤੇ ਬਸ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਢਿਆ ਚੋਪਿੰਗ ਬੋਰਡ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਤੇਰੇ ਵੀ ਅੱਜ ਵਾਰੇ ਨਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ <laughs> हैं। तो बस इसको निकाला और मैंने देखें जो मेरे किचन का है ना कलर, उसी कलर का मैंने ये ख़रीदा हुआ है। लेकिन थोड़े से ब्राइट कलर्स भी हों तो वो भी अच्छे लगते हैं। वो मैंने एक दूसरे अपने किचन के लिए, स्पाइस किचन के लिए भी एक बाय किया है, वो किसी दिन शेयर करूँगी। उसके कलर्स जो हैं वो काफ़ी ब्राइट हैं। तो बस अब इसको जो है इसमें मैं डालूँगी चीज़ें ਕੀ ਲੱਭਦੀ ਪਈ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ। हाँ, इसमें जाएंगी क्रश चिलीज़। ये देखें अच्छी तरह जिंजर गार्लिक ਦੇ ਨਾਲ ਭੁੰਨ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਚਿਕਨ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਚ ਪਾਓਗੇ ਤੁਸੀਂ क्रश चिलीज़। ये बन रहा है हॉट एंड सावर सूप। तो इसमें अब जो है ये देखें सोया सॉस, वो थोड़ा सा हमने डाल देना है। सोया सॉस डालने के बाद फिर आपने इसको ज़रा हिला लेना है, भून लेना है। मैं ज़्यादा ना चिकन ਤੇ स्वीट कॉर्न वाला सूप बनानी ਹੁੰਨੀ ਆਂ। ਇਹ वाला सूप ना मैं फ़र्स्ट टाइम बनाया है, किसी दिन वो वाला सूप भी मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। और इसको बस फिर देखें जब अच्छी तरह भुन गया तो इसमें मैंने डाली हैं काली मिर्चें। काली मिर्चें डालने के बाद इसमें हमने पानी डाल के खुला इसको रख देना है बॉयल होने के लिए, ठीक है। ए पक्की जाए। अब मैं आई किचन में, मैंने लिए हैं कोई <clears throat> पाँच से छः टेबल स्पून मैदे के। इसमें मैं डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक और इसमें मैं डाल रही हूँ काली मिर्चें। ये जो मैंने नूडल्स के ऊपर डाली है ना चिकन, स्वीट चिली चिकन कह लें, ਜਿਹੜੀ भी चिकन कह लो, वो मैंने बनानी है। और इसमें मैंने हनी डाला है थोड़ा सा। चाइनीज़ खाने का ये है कि इसको आप ना सॉस जो भी बनाएं आप उसको चख सकते हैं, चख के फिर आप उसको उस हिसाब से मैरिनेट कर लें। कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ चीज़ ऐड करनी, जो आपको सही लगे आप वो डालें। आप ਵੇਖੋ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਟੈਂਡ ਨਾ ਲੱਗੇ, फिर मैंने अपने बेटे को बुलाया। ਕੈਮਰਾ ਤੇ ਜੀ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਚਿਕਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹੋਣੀ शुरू हो गई फ्राई, ठीक है। इसको जो है ना फिर मैंने फ्राई करके निकाल लिया। उधर हमारा ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਿ ਮੈਂ ਸੂਪ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਉਧਰ, ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਣਾ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਨੂਡਲਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀਆਂ ਬੋਇਲ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ। इतनी देर में इधर हमारा सूप जो है ये भी रेडी हो चुका था। बस इसमें अब मैंने डालना था आ, ये सोया सॉस। ये देखें सोया सॉस डाल रही हूँ। इसको मैं अभी और चीज़ें इसमें ऐड करूँगी। और ये सोया सॉस है और वोस्टर सॉस सॉरी वो डाली थी। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ कॉर्नफ्लावर। और यहाँ मैंने सूप में अब डालना है ये वेजिटेबल्स, क्योंकि सूप तो ਸਾਡਾ हो गया। इसमें गाजरें हैं, रेड पेपर है, ग्रीन पेपर है और बंद गोभी इस तरह बारीक बारीक कटी। और ये ऑयस्टर सॉस थी दो टेबल स्पून, दो टेबल स्पून था सिरका, सॉरी दो टेबल स्पून था सोया सॉस, एक टेबल स्पून सिरका और दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर, वो डाल के इसको मैंने रख लिया। यहाँ हमारा सूप जो है देखें बहुत अच्छा बॉयल हो रहा है, तो मैंने इसमें डाल दिया। अच्छा ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਇਹਦੇ 'ਚ कॉर्नफ्लावर ਇਸ ਸਟੇਜ ਤੇ ऐड क्यों ਕੀਤਾ? इसलिए कि इसकी थिकनेस ज़्यादा देर बरकरार रहे, ठीक है। ਉਸੇ ਕੌਲੀ 'ਚ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੋੜ ਲਵਾਂ ਅੰਡੇ, ਕੀ ਹੁਣ ਭਾਂਡੇ ਭਰਨੇ ਨੇ, ਧੋਣੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਨੇ। और ये सेपरेट मैंने कॉर्नफ्लावर ये भी घोल के रख लिया, ठीक है। अब इसमें मैं ये डाल रही हूँ मिक्सचर अंडे का। यहाँ जो मैंने अंडा फेंटा था वो देखें, अंडा कितना ज़बरदस्त फेंटा गया। अंडा फेंटने के बाद इसमें मैंने कॉर्नफ्लावर फिर वो ऐड कर दिया। ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ओवन जो मैंने कहा कि मैंने चला दिया हुआ था वो गर्म था अब, और हमारा खाना भी ऑलमोस्ट रेडी हो जाना था आधे घंटे तक, तो मैंने कहा कि मैं अब इसमें ये रख दूँ। यहाँ पर बनने लगी हैं नूडल्स, जिंजर गार्लिक हरी मिर्चें स्टर फ्राई डाल के आ, मैंने इसको अच्छी तरह से आ, कर लिया। इसमें मैंने डाला है विनेगर, विनेगर डाल के फिर इसमें मैंने डाली हैं काली मिर्चें और फिर इसमें मैंने डाला है सोया सॉस। और इसको ये बहुत लाइट सी हमने सीज़न करनी है क्योंकि ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ स्वीट एंड सावर जो चिकन हमने डालनी है ना वो कमाल की होगी। यहाँ सोया सॉस, केचप, विनेगर और डाल के मैंने इसमें डाल दी चिकन, ठीक है। अभी मैंने इसको बस इतना ही रेडी करना है क्योंकि जब इसको मैंने सर्व करना है ना तो दोबारा यही वालियाँ सॉसेस और क्वांटिटी में मैं इसके ऊपर डाल के इसको पकाऊंगी। और ये देखें इधर हमारे चावलों की तैयारी अब होने लगी है, उसको भी मैंने रेडी करके रख दिया आधा आधा करके, क्योंकि खाना गरम गरम और प्रॉपर टाइम पे सर्व हो। ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦੋਗੇ तो सही नहीं ਬਣਦੀਆਂ। तो यहाँ स्प्रिंग ऑनियन करके मैंने इसमें डाल दिया है ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ मश आए हाय मशरूम ही ਕਹੀ ਜਾਨੀ प्रॉन्स। प्रॉन्स के ऊपर हमने डाला सोया सॉस और इसको अच्छी तरह से इसमें भी अब आप चाहें तो आप इसमें चाइनीज़ सॉल्ट ऐड कर सकती हैं, आप इसमें काली मिर्चें ऐड कर सकती हैं, आप इसमें क्रश चिलीज़ ऐड कर सकती हैं। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹਦਾ ਟੇਸਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਬਣਦਾ है। और मैं इसमें लेमन जो है वो निचोड़ रही हूँ स्टेज पे, ये देखें। ਲੈਮਨ ਨੂੰ ਨਿਚੋੜ ਕੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਭੁੰਨ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣੇ ਨੇ ਚਾਵਲ। चावल देखिए अब इसमें मैंने पानी नहीं पहले डाला, ठीक है। पानी इसमें हम बाद में डालेंगे। अंदाज़े से ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਪੋਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉੱਤੇ ਰੱਖੋ ਚਾਵਲਾਂ ਦੇ, ਉਤਨਾ ਰੱਖ ਕੇ चावल पकने के लिए रख दिए। ये है मेरे पास वेजिटेबल्स, फ्रोज़न वेजिटेबल, ये भी कॉस्टको की बड़ी ही कलरफुल और बड़ी ही ज़बरदस्त हैं। ये देखें हमारे चावल जो हैं दम पे आ गए हैं इस वक्त, थोड़ी सी अभी कसर है पानी की, तो मैं क्या चेक करके इसको मैंने दोबारा से बंद कर दिया। यहाँ पर मैंने सेम वही वाली सॉसेस इसमें देखें, oyster sauce, honey, chilli sauce, सिरका, केचप दोबारा ਸਾਰੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਰੱਖੀਆਂ, क्योंकि अब हमारा सर्विंग का टाइम आ रहा था और सॉसेस भी गर्म और हॉट हों उसमें चिकन में तो बड़ा ज़बरदस्त लगता है। वेजिटेबल भी हमारी रेडी होंगी। टाइम मैनेजमेंट और खाने की सर्विंग टाइम बड़ी इम्पोर्टेंट है। आपकी अगर चार डिशेस हैं और चारों डिशेस जो हैं वो बिल्कुल गर्म हों जब आपने सर्व करनी है, ठीक है। यहाँ हमारी नूडल्स जो मैं पका रही थी देखें वो भी हमारी तैयार हो गई, वो भी बिल्कुल गरम गरम है। उधर दूसरे चूल्हे के ऊपर मैंने इसी के ऊपर जो चिकन डालनी है वो देखें यह भी बिल्कुल गरम गरम है। ये देखें, ये खाने का ना एक मैं कहती हूँ वो बड़ा कारीगर है जो पाँच या दस डिशेस बिल्कुल गरम गरम सर्व करे। कई जगहों पे मैंने देखा है खाना, ये देखिए हमारा सूप भी बहुत गरम गरम था। खाना बहुत अच्छा होता है लेकिन ठंडा होता है या लोग बार बार माइक्रोवेव में गरम कर कर के रख रहे होते हैं, उस तरह से ना फिर वो मज़ा आता नहीं है खाने का। ये देखें हमारी वेजिटेबल्स, ये सब कुछ गरम गरम है। अभी मैंने इनको सर्व करना है, इन चीज़ों को, ये जाएंगी डिशेस के ऊपर। इसके ऊपर मैंने डाला क्या कहते ਨੇ काले तिल ਤੇ ਚਿੱਟੇ तिल ਤੇ स्प्रिंग ऑनियन। खाने की ना थोड़ी खूबसूरती हो तो अच्छा लगता है, मज़ा आता है खाने वालों को भी और आँखों को भी अच्छा लगता है। यहाँ पर इसके ऊपर बस थोड़ा सा मैंने कहा जब तक ये सर्व करूँ, फ़िश निकल आए फ़िश सर्व करने तक, क्योंकि हमने क्रंची रखनी थी बंद गोभी और स्प्रिंग ऑनियन जो मैंने चावलों के ऊपर डाले। बस पाँच मिनट का दम था ये और अब मैं इसमें से निकाल रही हूँ। ਉੱਤੋਂ ਆ ਗਿਆ ਯਾਨੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਗਏ ਤੇ ਬਸ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਲੇ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰੇ ਆਣਗੇ, <laughs> सारे आएंगे कि भाई ਹਲੇ तक खाना पका नहीं। तो यहाँ पर मैं फिर चावल जो हैं उनको निकाल रही थी। ये देखें वो वाला मैंने सर्व कर दिया गरम गरम। हमारे चावल लास्ट पे निकले हैं, चावल और फ़िश जो कि बिल्कुल गरम गरम है। अब ये सब खाएंगे और इंजॉय करेंगे और मेरी मेहनत होएगी फिर वसूल। यहाँ देखें अभी एक चिकन एक फ़िश मैंने वो वाले प्लेटर में निकाली और एक जो है मैं इसमें निकाल रही हूँ।
माशाल्लाह सबने बड़े ही शौक़ से खाई, बच्चों ने बड़ी पसंद आई। लेकिन मैं आपको फिर कह रही हूँ कि मैंने सीज़निंग बहुत लाइट रखी थी चीज़ों की, बच्चे इतनी ज़्यादा मिर्चें नहीं खाते। आप लोग अगर चाहें तो आप इसको ज़्यादा स्पाइसी कर सकते हैं, अपने हिसाब से चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये हैं वेजिटेबल्स जो फ़िश के साथ जो है खाई जानी थी, चावल भी खाए जाने थे। तो यहाँ पे सब खाना डाल रहे हैं बच्चे और खा रहे हैं।
I'm gonna have the size of your boy. This one has 冰淇淋. Damn sure. 冰淇淋.
फिश ये देखो यानी।
यानी नीचे नहीं कराते बेटे।
हाँ। चलो डालो फिर फ़ूड डालो। हम्म? ये ना है?
What's that? यानी you want one, one and a half, or two?
Two.
यहाँ पर मैंने कहा कि मैं हिना को भी दे आऊँ खाना खाना जो है चावल थे और ये फ़िश थी। मैं क्या बच्चे उसके भी शौक़ से खाते हैं, उन्होंने भी ਚੰਗਾ लगेगा। ज़ाहिर है वसीम की तबीयत उन दिनों ठीक नहीं थी तो हिना नहीं आ सकती थी, तो इसलिए फिर जो है ना मैंने कहा कि मैं जाके खाना उसको दे आऊँ। और बहुत ज़्यादा ਉਹਦੇ ਘਰ 'ਚ भी नहीं जा सकते, ज़ाहिर है कि किसी को कोई इन्फेक्शन हो कुछ हो तो वो भी वसीम को लगने का फिर डर होता है, तो इसलिए हम इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखते हैं। तो ये आई मैं हिना के घर, हम लोग लेके आए खाना, तो हिना को बड़ा पसंद आया। बस यहाँ पे फिर उसने कहा चलो मैं चाय बनानी है, तुम चाय पी के जाइए। इलायची वाली बनी यहाँ पे चाय। और ये देखें फिर वसीम और मेरे हस्बैंड बैठे हुए थे, तो बस ਚਾਹ ਪੀ ਪੂ ਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਨਿਕਲੇ ਘਰ है। ठीक है जी, मुझे इजाज़त दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।